एक बहुत ही प्यारा सा शेर है कि कौन कहता है बागबान के आंखे होनी चाहिए यही बात हम इंसानों पर भी लाबू होती है किसी को प्यार से अपने बंग से अपना कर दें कि रिष्टे में हैट उठे के लिए चलिए शुरू करते हैं अब एक फ्लावर बनाने के लिए हमें चाहिए कोटन फैब्रिक ध्यान रहे कि फैब्रिक ज्यादा मोटा नहीं होना चाहिए उसके बाद जिस साइस के आपको फ्लावर बनाने हो उससाइस का आप कोई भी सरकल जैसे बेंगल दे सकते हैं या मैंने जो यह बोक्स लिया है इस टैप से आप ले सकते हैं कि इस तरह से हमें चैपिसें में सकती जाए कि एक भार के लिए, हम छैपिसें खाट करें टे, कि इस से लिए और प्लार को अधारीहकिल करने आप लाद्द कक्सवास काникомशित से, भी प्लार करोड़ाई, खाला, प्लार के लिसे ऐल मसमनें शखरोंग्य नहीं भी के उपिसे चार पीसिस भी करने वाले हैं, टोटल चार में से पांच पीसिस को हमें इस तरह से करना है। इस तरह से पेट कर देना है। इसके बाद जो फर्स्ट और लास्ट था उसे मिलाकर और दोनों को साथ में इस तरह से स्टीच कर देना है। सेंटर पार्ट के लिए जो बचावा पीस थाव से लीजिए। यह कोटन है थोड़ा सा इस तरह से आप रोल करके। इस तरह से पेट करना है। यहां से थ्रिट कट कर लीजिए। है है कर देघा खार्ट कि तरह से तरह से थाटा लीजिए। खॉड़ायbnorygिए। जो भी चादर तरफ से पेक हो जाए तो इसे सेंटर में इस तरह से प्लेस करने है जाए प्लार के साथ इसे चार तरफ से स्टीच करने हैं ध्यान रहे हैं कि जो सेंटर पार्ट है वो फ्लार के साथ स्टीच हो एक और सबसे आसान तरीका है आप क्लू गंसे इसे फिक्स कर सकते हैं जाए जाए बिसे बहाएं